जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Dsssb की तरफ से 12,000 शिक्षकों की बम्पर भर्ती को लेकर एक जो है अपडेट आया है। क्या कुछ है अपडेट इस वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि इस वीडियो में बात करेंगे कब से आवेदन होगा, इसकी योग्यता क्या रहेगी, संपूर्ण जानकारी दी जाएगी। और दोस्तों अभी जो है 1809 पदों पर जो है Dsssb की तरफ से जो है रिक्वायरमेंट आया है। अगर आपने नहीं भरा है तो Dsssb का जो है लिंक मैं दे दिया हूँ, वो जो वर्तमान में अभी चल रहा है, जिसकी ऑनलाइन डेट शायद 14 अप्रैल तक है, उसका मैं ऑफिशियल लिंक दिखा देता हूँ थोड़ा सा। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं Dsssb यानी Delhi subordinate service selection board, यानी दिल्ली में कोई भी टीचर की रिक्वायरमेंट आती है तो वो जो है Dsssb के द्वारा ली जाती है, यानी दिल्ली सेवा चयन अधीनस्थ इसका जो है फुल फॉर्म होता है, उसके द्वारा ली जाती है। यहाँ पर आप देखेंगे स्पेशल एडुकेटर में जो है ग्यारह सौ छब्बीस पदों पर जो है यहाँ पर देख सकते हैं भर्ती है। और ये जो है भर्तियाँ देख सकते हैं ten plus two intermediate with diploma या डीएलएड है, फिर भी आप जो है इसमें भर सकते हैं। एज लिमिट आपका दिया गया है। अधिक जानकारी के लिए आप जो है इसके लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में। इसका लास्ट डेट की दोस्तों बात करें तो यहाँ पर 14 अप्रैल रखी गई है, जिसमें जनरल ओबीसी ईडब्ल्यू का यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़, एसटी एससी या जो है फीमेल कैंडिडेट है तो आपका जो है पे नहीं लगेगा। अब दोस्तों बात करते हैं जो अभी मैं यहाँ पर बता रहा था। अब दोस्तों बात करते हैं इस 12,000 शिक्षक भर्ती के बारे में, जो कि Dsssb के द्वारा जो है आ, सरकार ने हलफनामा दिया है। यानी बहुत सारे ऐसे भर्ती हैं अलग-अलग राज्य में जो कि 2020 में पूरा करने का वादा किया था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते नहीं हो पाया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है ये जो है जून से आवेदन जो है लिए जाएंगे और संपूर्ण जानकारी जो है इस वीडियो में दी जाएगी। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे ही टीचर भर्ती अपडेट आपको रेगुलर इस चैनल पर मिलती है। तो देख सकते हैं 12,000 की यहाँ पर भर्ती है। यहाँ पर सरकार ने जो है हलफनामा भी दायर किया है। आप देखेंगे यहाँ पर कि अर्जी दायर कर कहा है कि सरकार की तरफ से मार्च 2020 में विभिन्न वर्गों में शिक्षक भर्ती के लिए प्रक्रिया शुरू की गई। एक साल के बाद खाली पड़े पदों पर नहीं भरे गए। यानी उसने जो है वादा किया था कि एक मतलब 2020 में भर देंगे जितने भी खाली पद हैं, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते नहीं भरा गया, तो सरकार की तरफ से हलफनामा दायर किया गया है, आप देख सकते हैं। और शिक्षकों के पद नहीं भरे गए, इस प्रकार सरकार की ओर से हलफनामा दायर कर जवाब दिया है। अब इस पूरी खबर को यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर लिखा है कि दिल्ली सरकार ने स्कूलों में 12,000 से अधिक टीजीटी शिक्षकों के भर्ती का रास्ता साफ हो गया है।
आगे कहना है, दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड यानी Dsssb ने बुधवार को दिल्ली हाईकोर्ट में बताया कि जून से आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी। यानी ये जो बारह हज़ार की जो भर्ती आई है टीजीटी में, वो जो है जून से आवेदन किए जाएंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं विज्ञापन कब आएगा, तो विज्ञापन आप देख सकते हैं इक्कीस इकतीस मई को यानी थर्टी वन मई को जो है इसका विज्ञापन आएगा। चयन बोर्ड ने बुधवार को दिल्ली हाईकोर्ट में हलफनामा दायर कर भर्ती शुरू करने को लेकर कैलेंडर जमा कराया है और इसको लेकर जो है दिल्ली हाईकोर्ट में बोर्ड की ओर से हलफनामा दायर किया गया है और इस पर कैलेंडर जमा किया गया है। यानी सभी राज्य में इस तरह का जो है टीचर भर्ती का जो है कैलेंडर निकलना चाहिए। जैसे बहुत सारे रिक्रूटमेंट है, जैसे एसएससी ले लीजिए, उसका जो है कैलेंडर निकलता है। इस तरह का हर एक जो है राज्य में टीचर भर्ती हो, कोई भी भर्ती हो, सरकार को एक जो है कैलेंडर जारी कर देना चाहिए ताकि कोई भी जो स्टूडेंट है या कोई भी इस जो भर्ती में तैयारी कर रहा है उसको एक सही जानकारी मिलेगी और एक सही नॉलेज मिलेगी कि हमारी भर्ती जो है इस तिथि को होने जा रही है, तो हम जो है अपनी तैयारी करेंगे उसको लेकर। तो इस तरह का जो है हर एक राज्य को, जैसे दिल्ली बोर्ड ने अपना कैलेंडर जो जारी करता है, यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरह का हर एक राज्य को इस ये करना चाहिए, ये मॉडल जो है लागू करना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे, आगे कहा है यहाँ पर बोर्ड ने बताया है कि टीजीटी शिक्षकों के लिए 18 विभिन्न वर्गों के लिए नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जा रही है। भर्ती के लिए 31 मार्च 2020 को विज्ञापन दिया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं एक, एक यहाँ पर 2021 होगा, गलती हो गया होगा क्योंकि 2020 तो पार हो गया, 2021 होगा। आगे यहाँ पर कहना है और जून 2000 जुलाई में आवेदन प्रक्रिया शुरू रहेगी। या और यहाँ पर देख सकते हैं और जून में जो है इसका आवेदन प्रक्रिया शुरू रहेगी। और आगे बोर्ड ने बताया कि जनवरी 2020 में लिखित परीक्षा होगी, तब दोस्तों ये होगा क्योंकि 2020 तो पार हो गया, आप समझ सकते हैं कि ये 2020 तो पार हो गया, लेकिन विज्ञापन जो है 2020 का ही है। लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं आगे कहना है कि 15 जनवरी को जो है इसकी परीक्षा होगी। सेवा चयन बोर्ड ने बताया कि लिखित परीक्षा 15 जनवरी को होगी और 31 मई 2022 को नतीजे जारी होगा और जारी अन्य विभागों में भी नियुक्ति प्रक्रिया पूरी होगी। इसमें प्रशिक्षण एवं तकनीकी शिक्षा निदेशालय, समाज कल्याण दक्षिणी दिल्ली नगर निगम जल बोर्ड में खाली पद भरे जाएंगे। सरकार ने देख सकते हैं हलफनामा दायर किया है। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत बड़ी आ, मौका है यहाँ पर एक सरकारी शिक्षक बनने का, यानी Dsssb के तरफ से ये जो वैकेंसीज आने वाली है बारह हज़ार के समथिंग जो कि जून से आवेदन होगा। तो इस तरह का से जो है हर एक राज्य को जो है इस तरह का कैलेंडर जारी कर देना चाहिए। जैसे बहुत सारे जो है रिक्रूटमेंट में चाहे आप किसी भी ले लीजिए, एसएससी का ले लीजिए, एसएससी जो है पूरा एक डाटा कैलेंडर जारी कर देता है पूरा मतलब वर्ष के लिए, उसमें जो है उसका नतीजा रहता है, उस नतीजे तक उसका जो है आ जाता है। तो इस तरह का हर एक राज्य को ये जो है इस तरह का लेना चाहिए ताकि अभ्यर्थी जो जो है टेट है, सी टेट पास करके बैठे रहते हैं, उसको एक नया यहाँ पर एक मिल जाएगा कि हमें जो है टीचर बनना है, टीचर भर्ती रिक्रूटमेंट है। तो इस तो दोस्तों यही अपडेट था जो कि मैंने आपको सारी अपडेट बताने का प्रयास किया है। तो दोस्तों ये जो है 1800 पदों में अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो अप्लाई कर लीजिए। ये जो है 14 अप्रैल तक अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें जो है पर स्पेशल एडुकेटर के तहत यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारह सौ छब्बीस पदों का है। और अभी जो मैंने बताया बारह हज़ार वो जो है जून से आवेदन शुरू होंगे, लेकिन उसका नोटिफिकेशन जो आएगा इकतीस तारीख तक आ जाएगा। तो दोस्तों जैसे ही अपडेट आएगा आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले न्यूज़ प्रोवाइड करने का और सही न्यूज़ प्रोवाइड करने का कोशिश करूँगा। और इस लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। तो इस अपडेट में दोस्तों फिलहाल इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जो है लाइक करें और चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑन नोटिफिकेशन को प्रेस कर देना, ताकि दोस्तों कोई भी अपडेट आती है शिक्षक भर्ती से रिलेटेड तो आपको इस चैनल के माध्यम से अवगत करा दी जाती है। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी और किसी भी तरह के डाउट हो तो आप नीचे में comment कर सकते हैं, आपका जवाब का रिप्लाई दिया जाएगा। तो इस अपडेट में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।